नमस्कार दोस्तों खेती बाडी चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं Mukesh kumar. दोस्तों आज आपको बताऊंगा बादाम के विषय में, जिसे दोस्तों अभी सब लोग जानते हैं कि हाँ दिसंबर महीने में दोस्तों बादाम फुलाएगा। तो दोस्तों जैसे आपके पेड़ अगर बादाम में पत्ती भी लगी हुई है या जैसे आपके बादाम पिछले साल कम आया था तो उसमें अब क्या करना चाहिए ताकि आने वाले साल में बादाम हमारा ज़बरदस्त आए। यानी दिसंबर में फूल जब सही रहेगा तभी दोस्तों बादाम यानी बढ़िया फरेगा। तो हम आपको बताएंगे इस वीडियो में कि अब बादाम में क्या करना चाहिए। तो दोस्तों वीडियो पूरा देखेंगे, अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि दोस्तों खेती बाड़ी संबंधित में या फ्रूट संबंधित में जो भी वीडियो उनको सबसे पहले आपके पास पहुँचे। तो दोस्तों देख रहे हैं जैसे ये बादाम के पेड़ अभी है, बादाम के दोस्तों पत्ती है भैया, ये पेड़ है। लेकिन दोस्तों जैसे देख रहे हैं कि जो से अभी बादाम के पेड़ में जैसे जो कहीं है इसमें भी पत्ती लगी हुई है। तो दोस्तों कि मतलब हम पानी ज़्यादा डालते थे या पानी अभी डाल रहे हैं तो दोस्तों हमको पानी बिल्कुल बंद करना चाहिए ताकि दोस्तों उसकी जो पत्तियाँ ही पत्तियाँ गिर जाएगी, तभी हमारा जो आने वाला जो फल है वो ज़बरदस्त आएगा। लेकिन अगर हम पानी डालते रहेंगे तो दोस्तों इसकी जैसे जो पूँची है ये यानी जो है यानी कमज़ोर रहेगी, जब तक ये पत्ती गिरेगी नहीं, ये दोस्तों जब तक ये पत्ती गिरेगी नहीं जब तक ये हमारा फूल सही सलामत नहीं आएगा। जब अगर फूल सही नहीं आएगा तो फल सही नहीं रहेगा। तो इसलिए दोस्तों अगर आपके बादाम में भी पत्ती है तो दोस्तों उसको पानी बिल्कुल कंट्रोल कर देना चाहिए कि पानी जो है दोस्तों पत्ती सारी गिर जाए और फूल आपका सही आए। ठीक है दोस्तों, तो ये देख रहे हैं जो बहुत बड़ा पेड़ है, हम इस पर पानी नहीं डालते हैं, जैसे ये देख रहे हैं इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं डालते हैं ताकि आधी पत्ती गिरी अभी आधी भी बाकी है और जिसमें बिल्कुल यानी पत्ती गिर गई उसको हम आपको दिखाते हुए कितना ज़बरदस्त अभी कूची आई हुई है। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपके पास बादाम है तो इसमें बिल्कुल पानी कंट्रोल कर देना चाहिए। जैसे आप मतलब चार पाँच दिन से डालते थे तो अभी पंद्रह दिन से डालें कोई मुश्किल नहीं, पेड़ में कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि ताकि आपका जो बादाम है ज़बरदस्त फरे। ठीक है दोस्तों, तो हम आपको दिखाते हैं अभी जिसमें हम पानी नहीं डाले हैं और कितना ज़बरदस्त कुछ चीज़ उसमें आई हुई है। जैसे दोस्तों देख रहे हैं इस पर हम पानी बिल्कुल बंद कर दिए हैं। ये पूरी इस पर पत्तियाँ मान के लिए यानी अस्सी परसेंट गिर चुकी है, थोड़ी बहुत बाकी है बस और बाकी पत्ती गिर चुकी है। और दोस्तों बहुत ज़बरदस्त कूची आई हुई है ये, जैसे आप देख रहे हैं ये, ये ज़बरदस्त कूची है। लेकिन दोस्तों इसमें हम क्या करेंगे अब यानी दिसंबर यानी पंद्रह दिसंबर के बाद दोस्तों इसमें हम पानी डालेंगे तभी ज़बरदस्त इसका फूल आएगा। लेकिन अभी हमको यह है कि इस पत्ती गिर जाएगी ताकि इसमें के जो मल्टी फतमीन है यानी जब नीचे गिर जाएगी तो इसमें जगह हो जाएगा और ज़बरदस्त फूल आएगा। क्योंकि अभी अगर हम पानी डालेंगे तो दोस्तों फूल आ जाएगा तो यानी हवा में गिर जाएगी तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपके पास बादाम है तो अभी थोड़ा सा पानी पे कंट्रोल कर दें और आपका ताकि जो कूची आने वाला वो रुक जाएगा। नहीं तो दोस्तों अगर आप पानी डालेंगे तो फूल आ जाएगा। जैसे मैंने आपको अभी दो तीन दिन पहले आपको दिखाया है दोस्तों, उसमें सब सारा फूल आ गया तो उसमें से क्या होगा आधा ज़्यादा यानी गिर जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अगर आपके पास इससे बादाम हो रहा है अभी कूची में है तो दोस्तों बिल्कुल पानी कंट्रोल कर दीजिए। और उसके बाद दिसंबर के बाद में दोस्तों आप आराम से पानी उसमें डालें। ये पंद्रह दिसंबर के बाद में ज़बरदस्त दोस्तों फूल आएगा और वो बादाम रुकेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये है बादाम अभी कुछ आ रहा है। ठीक है दोस्तों, आज इतना ही और मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे बताएं। फिर आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए ओके।